हमारा है कि फड़ नृत्य में कितने व्यक्ति होते हैं? फटाफट आंसर कर दीजिए। फड़ नृत्य जो होता है उसमें टोटल कितने व्यक्ति होते हैं? बयालीस व्यक्ति होते हैं। राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। मोना नमस्ते, बिल्कुल। तो पहले का हमारा राइट आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर दो है कि कनाना, बिलाड़ा और समदड़ी आदि स्थानों पर प्रमुखतः कौन सा नृत्य किया जाता है? ये स्थानों के नाम है कनाना, बिलाड़ा और समदड़ी। यहाँ पर कौन सा नृत्य है वो प्रसिद्ध है? घूमर नृत्य, वालर, गेर नृत्य या फिर नेजा नृत्य? बिल्कुल गेर नृत्य यहाँ का प्रसिद्ध है, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर तीन कि अगर मारवाड़ का डांडिया नृत्य अगर प्रसिद्ध है तो जालोर का कौन सा नृत्य प्रसिद्ध है? ये क्वेश्चन तो पहले भी आ चुका है कि डांडिया कहाँ का प्रसिद्ध है? मारवाड़ का। तो जालोर का कौन सा नृत्य प्रसिद्ध है? जालोर में कौन सा नृत्य होता है? ढोल नृत्य है। तो राइट आंसर हमारा ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार है कि बागड़ क्षेत्र में प्रचलित पारंपरिक लोकवाद्य कौन सा है? बागड़ क्षेत्र में कौन सा लोकवाद्य प्रसिद्ध है? क्वेश्चन नंबर चार जी, हरनाई प्रसिद्ध है। श्याम, सुनीता, रोहितास, मोना बिल्कुल सही आपका, यास्मीन आपका भी सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच हमारा है कि लोक नृत्य में किस जनजाति का सर्वाधिक योगदान है? राजस्थान के जो लोक नृत्य हैं उनमें किस जनजाति का सर्वाधिक योगदान है? भील जनजाति का सर्वाधिक योगदान है। राइट आंसर हमारा ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छह देखिए कि निम्न में से कौन सा नृत्य है राजस्थान में नहीं होता है? तीन ऑप्शंस हैं इनमें से जो राजस्थान के नृत्यों से संबंधित है, एक नहीं है, कौन सा नहीं है बता दीजिए। कठपुतली, तेरहताली नृत्य भी होता है, कुंती नृत्य नाट्य भी होता है, गरबा भी होता है, घूमर भी होता है और पनघट भी होता है। पंत और पाणवानी नहीं होता, तो राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। मिथिलेश, जितेंद्रा, रोहित, माही, टिंकू गुजर जी से बिल्कुल राइट है आपका। चलिए क्वेश्चन नंबर सात कि शेखावाटी क्षेत्र का लोकप्रिय नृत्य कौन सा है? इन ऑप्शंस में से शेखावाटी का कौन सा नृत्य जो है प्रसिद्ध है? तो कच्ची घोड़ी जो है शेखावाटी क्षेत्र में होता है। राइट आंसर बी हो जाएगा। शिवम जी बिल्कुल, मनीष, नरेश ओके। और क्वेश्चन नंबर आठ कि निम्नलिखित में से युगल नृत्य कौन सा है? युगल नृत्य यानी जो महिला और पुरुष दोनों के द्वारा जो किया जाता है जी, इनमें पनिहारी नृत्य जो है ये युगल नृत्य है। राइट आंसर हमारा ए हो जाएगा। बेनुलाल जी, कोमल सोनी ओके, मीनाक्षी आपका भी सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ, नौ नंबर क्वेश्चन हमारा है कि नृत्य कला के विकास में योगदान के लिए प्रसिद्ध कौन सी जाति है?
नृत्य कला के लिए, जिसने अंतर्राष्ट्रीय स्तर भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी नृत्यों को प्रसिद्धि प्राप्त करवाई है, तो कालबेलिया जो है, ठीक है, राइट आंसर डी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखिए कि राजस्थान में होली के दिनों पर मेवाड़ क्षेत्र में और बाड़मेर क्षेत्र में कौन से नृत्य किया जाता है? नृत्य होता है, दो तीन चीजें पूछी जाती है, एक तो किस अवसर पर किया जाता है, कौन से क्षेत्र में होता है, या फिर किस जनजाति के द्वारा होता है, या फिर पुरुष प्रधान होता है या फिर महिला प्रधान होता है। इसमें आपको तो एक तो होली के अवसर पर किया जाता है और मेवाड़ और बाड़मेर दोनों जगह पे किया जाता है, और ये गेर नृत्य प्रसिद्ध है, यानी ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि ख्याल गायकी जयपुर घराने से संबंधित कलाकार कौन से हैं? जयपुर का जो ख्याल गायकी घराना है उनसे रिलेटेड कौन है? तो उस्ताद अलादिया खां है, यानी ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। रोहितास जी जी बिल्कुल, आदित्य जोशी, मनोज कंवर। क्वेश्चन नंबर बारह है कि निम्नलिखित में से किस जनजाति में वालर नृत्य जो है लोकप्रिय है? सिंपल भाषा में कहें तो वालर नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? और ये ग्रासिया जनजाति के द्वारा किया जाता है, सी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह बिल्कुल इजी सा कि तेरह ताली नृत्य जो है ये किस लोक देवता से संबंधित है? कामड़ जाति के भोपों के द्वारा जो किया जाता है <clears throat> जी, रामदेव जी से रिलेटेड बी हो जाएगा इसका सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए कि कौन सा मेव नृत्य यानी मेव जनजाति के द्वारा किया जाता है जिसमें स्त्रियां भी भाग लेती है और पुरुष भी भाग लेते हैं, यानी युगल के रूप में होता है, युगल नृत्य कह सकते हैं जी। चौदह का राइट आंसर जी रणबाजा नृत्य, डी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए कि मेवाड़ के अरावली क्षेत्र में भील जाति का लोक नृत्य कौन सा है? दोनों चीजें आपको साथ में ध्यान रखनी है इसमें, एक तो कि भील जाति का लोक नृत्य होना चाहिए, दूसरा मेवाड़ क्षेत्र का होना चाहिए, क्योंकि भील जनजाति के तो बहुत सारे लोक नृत्य हैं जी। गौरी नृत्य राइट आंसर बी। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि गोपी जी भट्ट राजस्थान के किस लोक नृत्य शैली के कलाकार हैं? गोपी जी भट्ट ये तमाशा से संबंधित है, राइट आंसर ये हो जाएगा।
और क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए कि नौटंकी और रामलीला राजस्थान के किस भाग में अधिक प्रसिद्ध है? राजस्थान के कौन से भाग में नौटंकी और रामलीला प्रसिद्ध है? और पूर्वी भाग में है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हमारा सही उत्तर है। अब बात, पहले तो हमने क्षेत्र की बात की थी, अब जिले की बात करते हैं कि नौटंकी सर्वाधिक लोकप्रिय कौन से जिले में है? इसके लिए भरतपुर है, वो प्रसिद्ध है। मनीषा, श्याम, यास्मीन, विनोद, कपिल जी, सुशीला, भैरूलाल जी, Vinod, okay, right answer ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि निम्न में से कौन सी ऐसी प्रथा है जो गरासिया जनजाति से संबंधित नहीं है? तीन प्रथाएं हैं जो गरासिया जनजाति से संबंधित है, एक नहीं है, कौन सी नहीं है बता दीजिए। मोरबंदिया भी है, पैरावनी भी है और ताड़ना भी है, डाम नहीं है, तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? डी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर बीस कि जाट, गुजर, माली और कलमी आदि जातियां जो है वो किस हिंदू जाति के अंतर्गत आती है? जाट, गुजर, माली और कलमी ये कौन सी हिंदू जाति में आते हैं सारे? बीस का राइट आंसर ये काश्तकार में आते हैं। राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि बीकानेर के संस्थापक कौन थे? राव बीकाजी। उनको राज्य स्थापित करने में कौन सी जाति ने सहायता की थी? बीकानेर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? राव बीका के द्वारा। और बीकानेर की स्थापना करने में सहायता किस जाति ने की थी? जाट। जी बिल्कुल डी हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर बाईस की शहाबुद्दीन गोरी के समय जो बागवानी करने के कारण माली कहलाए थे वो कौन थे? जी क्षेत्रीय कहलाए थे, ए हो जाएगा राइट आंसर। ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। क्वेश्चन नंबर तेईस है कि निम्न में से कौन सा संप्रदाय है जो सबसे प्राचीन है और जिसके जन्मदाता जो है वो शंकराचार्य माने जाते हैं? कौन सा ऐसा संप्रदाय जो सबसे प्राचीन माना जाता है और उसके जन्मदाता कौन है? शंकराचार्य जी। जोगी संप्रदाय, ए हो जाएगा राइट आंसर। कपिल देवराजी, अमित बिश्नोई, अजयपाल, यस्मीन, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस है कि परबिल, मारू और जोगेड़े और मोल्या ये कौन से समुदाय में आते हैं? परबिल, मारू, जोगेड़े और मोयला ये कौन से समुदाय में आएंगे? ये कुम्हार समुदाय में आते हैं। ये एक बार पहले भी आया था क्वेश्चन। एक नंबर हो जाएगा राइट आंसर।
और राजस्थान के कौन से जिले में सर्वाधिक जनजातियां हैं? सर्वाधिक जनजातियों वाला जिला कौन सा है? क्वेश्चन नंबर पच्चीस। सर्वाधिक जनजाति जो है वो बांसवाड़ा में है, राइट आंसर बी हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर छब्बीस है कि जनसंख्या, राजस्थान की जनजातियों की जनसंख्या की दृष्टि से भारत में राजस्थान का कौन सा स्थान है? जनजातियों की जनसंख्या की दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है? क्वेश्चन नंबर छब्बीस, छठा स्थान है, राइट आंसर सी हो जाएगा। सुनीता लेंगा क्या कह रही हो आप? एक मिनट, आपका कमेंट मुझे दिखा नहीं है। सुनीता लेंगा जी कह रही है कि आप महिला सुपरवाइजर का एग्जाम लेते हो या फिर डीमोटिवेशन कर रहे हो, ऐसा क्यों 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 लगा आपको? आप एक बार फिर से कमेंट करके बताइए ताकि आपकी बात का सही तरीके से मैं जवाब दे सकूं। चलिए फिलहाल बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस कि निम्न में से कौन सी जनजाति है वो राजस्थान में नहीं पाई जाती? कौन सी जनजाति है जो राजस्थान में नहीं पाई जाती? भील भी है, सहरिया भी है, मीणा भी है, बेगा नहीं है, बी हो जाएगा राइट आंसर। ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं। ओके, इस बात का कोई जवाब नहीं है सुनीता जी। आ, किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे फिर राजस्थान हिस्ट्री कल्चर के, आप आइडिया दे दीजिए। मैं आपकी, अगर आप अच्छा लगा तो उस टाइप के क्वेश्चन जरूर बनाऊंगा, मैं आपकी भी बात रखूंगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है कि राजस्थान में पाई जाने वाली सांसी जनजाति के दो भागों में एक तो बीजा कहलाते थे और दूसरे कौन थे? दो भाग का मतलब यह है कि सांसी जनजाति की दो उपजातियां हैं, एक का नाम बीजा है, दूसरी का नाम क्या है बता दीजिए। दूसरी है माला, सी हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि कुमारी स्वाति खत्री है वो किससे संबंधित है? नहीं सर, मेरा काम यही है कि मैं टेस्ट ले सकूं, बाकी का कुछ नहीं। और अगर आपने ज़्यादा तो मैं कुछ नहीं कहूँगा क्योंकि आप सभी स्टूडेंट हो। अगर इन्होंने किसी ने आपने अगर एग्जाम दिया है, अगर पहले के एग्जाम देखे हैं तो अस्सी क्वेश्चन में से कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है तो पहले के एग्जाम में आया हुआ नहीं है, तो इन्हें बेकार कहना तो गलत होगा, ठीक है। हालांकि आप यकीन नहीं करेंगे, राजस्थान की राजधानी कौन सी है, कितना सिंपल क्वेश्चन है, चार बार आ चुका है अब तक आरपीएससी के एग्जाम में, सिर्फ राजस्थान की राजधानी कौन सी है। तो क्वेश्चन का कोई छोटा बड़ा नहीं होता, और वैसे भी तीन सौ पचास टेस्ट हो गए हैं तो क्वेश्चन रिपीट होना जायज है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर और ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर बता दीजिए। कथक नृत्य से संबंधित है ये, ए हो जाएगा राइट आंसर।
और क्वेश्चन नंबर तीस की जनसंख्या की दृष्टि से भील जनजाति का राजस्थान में कौन सा स्थान है? तो भील जनजाति की दृष्टि से दूसरा है, पहले में मीणा आते हैं, दूसरे पर राजस्थान। बी हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर इकतीस कि गोगा नवमी कहा जाता है, या सिंपल भाषा में कहें तो गोगा नवमी कब मनाई जाती है? क्वेश्चन नंबर इकतीस का राइट आंसर भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की नवमी को भी हो जाएगा राइट आंसर। और बत्तीस देखिए कि राजस्थान में घुड़ला त्योहार कब मनाया जाता है? घुड़ला त्योहार कब मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर बत्तीस, माही सैनी, नसर अली जी, अजय पाल, शिवम, ओके। चैत्र कृष्णा अष्टमी को जी बिल्कुल सी हो जाएगा राइट आंसर। तैतीस है कि राजस्थान में बूढ़ा तीज कब मनाई, बूढ़ी तीज होना चाहिए था ये, तीज कब मनाई जाती है? तैतीस का राइट आंसर। और ये मनाई जाती है भाद्रपद कृष्णा तृतीया को, राइट आंसर ये हो जाएगा हमारा। और चौंतीस है कि राजस्थान में कजली तीज का त्योहार और मेला कहाँ की प्रसिद्ध है? कजली तीज का त्योहार और मेला कहाँ का प्रसिद्ध है? भैरूलाल जी, वर्षा, निर्मला, श्याम, मनीता, ओके। चौंतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये बूंदी का प्रसिद्ध है, बी हो जाएगा राइट आंसर। और पैंतीस है कि शक संवत के अनुसार 22 जून और 23 जुलाई के मध्य के काल को किस महीने के रूप में जाना जाता है? ये भी पहले आया हुआ क्वेश्चन है। शक संवत के अनुसार 22 जून के बीच में और 27 जुलाई के बीच में आषाढ़, ये हो जाएगा राइट आंसर। और क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि सोलह कारण त्योहार किससे संबंधित है? और ये होता है जैन संप्रदाय में, बी हमारा राइट आंसर है। सैंतीस कि किस वर्ष में जन गण मन को भारत में राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया था? जी उन्नीस सौ पचास में हो गया था ये तो। और क्वेश्चन नंबर अड़तीस है ये कि राजस्थान में बड़ी तीज कब मनाई जाती है? ये भाद्रपद कृष्ण तृतीया को सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। उनचालीस है कि ईस्टर के त्योहार के पीछे ईसाइयों की भावना क्या है? ईस्टर के त्योहार के पीछे ईसाइयों की भावना, ऐसा माना जाता है कि इस दिन ईसा है वो पुनर्जीवित हुए थे, यानी डी हमारा राइट आंसर है।
चालीस है कि कजली तीज, जिसको सातुड़ी तीज भी कहा जाता है, ये कौन से महीने में आती है? कजली तीज, जिसको सातुड़ी तीज भी कहते हैं, कौन से महीने में आती है? भादो महीने में, यानी सी हो जाएगा हमारा राइट आंसर। और इकतालीस है कि फूलडोल उत्सव है वो किसके द्वारा मनाया जाता है? फूलडोल उत्सव ये राम स्नेही संप्रदाय या राम स्नेही पंथ के द्वारा मनाया जाता है। सी हमारा right answer. Ganpat ji, Mona, okay, Yasmin, Shiv. चलिए क्वेश्चन नंबर बयालीस है कि वीर तेजाजी पशु मेला का आयोजन है वो कहाँ पर किया जाता है? वीर तेजाजी पशु मेले का आयोजन ये होता है पर्वतसर में, यानी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है तियालीस की गौतमेश्वर धाम जो है वो कौन से जिले में स्थित है? तियालीस का राइट कल्पेश कुमार, ओके सर आप पहली बार आए हो, welcome. चलिए नेक्स्ट है कि प्रसिद्ध आदिवासी मेला बणेश्वर जो है वो कौन से जिले में इसका आयोजन किया जाता है? डूंगरपुर में होता है, बी हो जाएगा राइट आंसर। और क्वेश्चन नंबर पैंतालीस कि बाबू महाराज का मेला जो है वो कौन से जिले में भरता है? बाबू महाराज का मेला, मोना बिश्नोई जी, ओके। पैंतालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? धौलपुर में, बी हो जाएगा इसका सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर छियालीस है कि राजस्थान के प्रसिद्ध पुष्कर मेले का आयोजन कब किया जाता है, यानी कौन से महीने में होता है? पुष्कर मेले का आयोजन कौन से महीने में होता है? कार्तिक में, यानी ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। और फोर्टी सेवन देखिए कि तेजा दशमी को लोक देवता वीर तेजाजी का मेला लगता है, और ये तेजा दशमी जो है ये आती कब है? फोर्टी सेवन ये आती है भाद्रपद शुक्ल दशमी को, यानी राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा इसका। आरोही, अनीता, सुरेश, मनोज, गायत्री, ओके। और अड़तालीस देखिए बिल्कुल इजी सा, गद्दों का मेला कहाँ पर लगता है? और ये ऑप्शन जो है इनमें जयपुर में लगता है, ये हो जाएगा इसका राइट आंसर। फोर्टी नाइन कि राजस्थान में राज्य स्तरीय पशु मेले सबसे ज्यादा कौन से जिले में बढ़ते हैं? राज्य स्तरीय पशु मेले सबसे ज्यादा कौन से जिले में? फोर्टी नाइन, और ये नागौर में होता है सबसे ज्यादा, यानी डी इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर पचास कि अजमेर में प्रतिवर्ष उर्स का मेला किस तिथि को बढ़ता है?
जी, प्रतिवर्ष पहली रजब से लेकर नौ रजब तक बढ़ता है, यानी सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन कि कौन सा मेला वर्ष में दो बार आयोजित किया जाता है? इनमें से कौन सा मेला है जो एक साल में दो बार आता है? करणी माता का मेला आता है दो बार, यानी डी हो जाएगा राइट आंसर। और बावन कि राजस्थान के कौन से क्षेत्र में चैत्र शुक्ल पंचमी को गुलाबी गणगौर मनाई जाती है? पहले ही क्वेश्चन आया था कि गुलाबी गणगौर किस जिले से संबंधित है, यहाँ पे तिथि भी दे रखी है चैत्र शुक्ल पंचमी को। ये नाथ द्वारा में होता है, यानी डी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तिरपन की सवाई भोज का मेला भीलवाड़ा यानी भीलवाड़ा में आसींद में बढ़ता है और प्रतिवर्ष किस समय ये मेला लगता है? सवाई भोज का मेला जो कि आसींद भीलवाड़ा में है, ये भाद्रपद शुक्ल अष्टमी को होता है, यानी ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौपन के त्रिपुरा पूर्णिमा किसको कहा जाता है? त्रिपुरा पूर्णिमा ये कार्तिक पूर्णिमा को कहते हैं, यानी डी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर पचपन कि गौतमेश्वर का मेला राजस्थान के किस जिले में पड़ता है? ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है ना, चलिए इसको छोड़िए, रिपीट हो चुका है, दो बार आ गया ये किसी वजह से। क्वेश्चन नंबर छप्पन देखिए कि राज्य की पारंपरिक और विलुप्त हो रही कलाओं के संरक्षण, संवर्धन करने और उनसे संबंधित विकास करने के उद्देश्य से किस संस्था की स्थापना की गई है? जितने भी प्राचीन जो कलाएं हैं उनको संरक्षण प्रदान करने के लिए और उनका विकास करने के लिए भारतीय लोक कला मंडल, और भारतीय लोक कला मंडल जो है कौन से जिले में है? उदयपुर जिले में, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। सत्तावन है कि राजस्थान संगीत नाटक अकादमी कौन से जिले में स्थित है? अरे जोधपुर जिले में। अट्ठावन कि पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र कौन से जिले में है? जी उदयपुर जिले में, बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और उनसठ कि राजस्थान साहित्य अकादमी कौन से जिले में है? जी उदयपुर जिले में, राइट आंसर डी। और ये रहा क्वेश्चन नंबर साठ कि अधिकांश सांस्कृतिक गतिविधियां जयपुर में संपन्न होती है और जयपुर में कहां पर संपन्न होती है? राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी जो बीकानेर है, साठ का राइट आंसर जी बिल्कुल जवाहर कला केंद्र में होती है, बीस का राइट आंसर।
और क्वेश्चन नंबर इकसठ है कि जागती जोग एक पत्रिका का नाम है, इसका प्रकाशन किस संस्था के द्वारा किया जाता है? जागती जोग जो कि बीकानेर में है, राजस्थानी भाषा साहित्य संस्कृत अकादमी बीकानेर, ए हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर बासठ की रूसी कथाओं के राजस्थानी अनुवाद गजबन के लिए सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार किसे दिया गया था? और ये लक्ष्मी कुमारी चूड़ावत को दिया गया था, बीस का सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ कि गलालेंग वीर काव्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? गलालेंग वीर काव्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तिरसठ का राइट आंसर। और ये की थी अमरनाथ जोगी जी ने, डी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौसठ है कि राजस्थानी साहित्य की एक प्रारंभिक रचना असावली, इसकी रचना किसके द्वारा की गई थी? असावली की रचना ईसाइत के द्वारा की गई थी, यानी बी इसका सही उत्तर है। पैंसठ नंबर है कि अहीरवाटी बोली राजस्थान के किस क्षेत्र में बोली जाती है? अहीरवाटी बोली राजस्थान के कौन से क्षेत्र में? कोटपुतली में, बहरोड और मंडावर में बोली जाती है, यानी ये इसका राइट आंसर। और ये रहा क्वेश्चन नंबर छियासठ की राजस्थानी भाषा का सबसे समृद्ध साहित्य कौन सा है? राजस्थानी भाषा का सबसे समृद्ध साहित्य यानी चारण साहित्य है। यानी किस बोली को मरु भाषा कहा जाता है? मरु भाषा किसको कहते हैं? मरुवाणी को और मारवाड़ी को, यानी ए इसका सही आंसर। अड़सठ है कि सुंदर विलास जो कि एक पुस्तक है, ग्रंथ है, इसकी रचना किसने की थी? सुंदर विलास की रचना और सुंदरदास जी के द्वारा की गई थी इसकी रचना, ए इसका सही उत्तर। और 69 कि राजस्थान में जन्मे प्रसिद्ध संस्कृत कवि कौन है? माँ का जन्म राजस्थान में हुआ था, यानी बी इसका सही उत्तर। और ये रहा क्वेश्चन नंबर सत्तर कि राजस्थान में पोथी घर अध्ययन के अंदर किस देश की सहायता से खोले गए थे? पोथी घर अध्ययन के अंदर, और ये जापान की सहायता से हुआ था, ए इसका राइट आंसर।
इकहत्तर नंबर की राजस्थान में बोलियों का वैज्ञानिक अध्ययन करने वाले पहले विद्वान कौन थे? किस विद्वान ने राजस्थान की बोलियों का सबसे पहले वैज्ञानिक अध्ययन किया था? और जी एस ग्रियर्सन ने किया था, यानी बी इसका राइट आंसर। और 72 की प्रशासनिक कार्यों में हिंदी भाषा के प्रयोग को अनिवार्य के लिए राजस्थान राजभाषा अधिनियम का पारित हुआ था और ये पारित हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ में। 73 है कि बीकानेर के राठौरारी ख्यात पुस्तक के रचनाकार कौन है? जी दयालदास जी के द्वारा लिखी गई थी, यानी ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर चौहत्तर देखिए कि गिरधर आसिया के द्वारा लिखित डिंगल भाषा का ग्रंथ कौन सा है? रचना गिरधर आसिया के द्वारा की गई थी, डिंगल भाषा में लिखा हुआ है। संगत रासो हो जाएगा राइट आंसर। और क्वेश्चन नंबर पिचहत्तर कि एल पी टेसीटोरी जो है वो किससे संबंधित है? ये चारण साहित्य से संबंधित है, यानी ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। और 76 कि निम्नलिखित में से कौन से वीर रस के कवि हैं? इनमें से कौन से कवि जो हैं वो वीर रस से संबंधित हैं? सुभद्रा कुमारी चौहान वीर रस की कवि है, यानी ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। 77 कि निम्नलिखित में से कौन सी मारवाड़ी की उपबोली नहीं है? बीकानेरी भी है, जोधपुरी भी है, थल्ली भी है, नागरचोल नहीं है उपबोली, यानी सत्यंतर का बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। 78 कि राजस्थान की बोली और क्षेत्र के संबंध में ध्यान में रखते निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है गलत है? टोंक में ढूंढाड़ी, पाली में बागड़ी बोली, करौली में मेवाती बोली और बारा में हाड़ौती बोली, कौन सा जोड़ा है ये गलत है? पाली में नहीं होता, पाली वाला गलत है, तो राइट आंसर हमारा बी हो जाएगा। और यह सेकंड लास्ट क्वेश्चन 79 कि जमीन रो धणी कुण और मिंजर, ये दो पुस्तकों के नाम है, जमीन रो धणी कुण और मिंजर, इन पुस्तकों की रचना किसके द्वारा की गई थी? कन्हैया लाल जी के द्वारा लिखी हुई पुस्तक है, यानी डी इसका राइट आंसर। और क्वेश्चन नंबर अस्सी लास्ट क्वेश्चन कि कन्हैयालाल सेठिया की किस रचना ने सामंती जुल्म के खिलाफ युवा शक्ति को ललकारा था?
बता दीजिए राइट आंसर। किन घड़ियों में बेसुध सोयो मारवाड़ रो सपूत, यानी बी इसका राइट आंसर। चलिए ये थे अस्सी क्वेश्चंस, होप आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, नहीं आया तो डिसलाइक कर दीजिए। कुछ ना कुछ करके जाना, वो बात आपको याद होगी ना नुनते वाली, है ना। ओके गाइस, अगर आपको इसकी पीडीएफ लेनी है तो पीडीएफ आप दो जगह से ले सकते हो, या तो टेलीग्राम से या फिर फेसबुक पेज से। दोनों का ही लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप चेक कर सकते हो या फिर आप सर्च कर सकते हो Prahlad Saran सर के नाम से। और फटाफट जाने से पहले लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करके जाइएगा। श्याम बेनीवाल जी, जी सर बिल्कुल बिल्कुल।